लेखे ना आप देखने के लिए तो बोलाया अपको हमने आपको देखने के लिए थोड़ना कोड में बोलाया है 5 पादेश था कि किस एकाउन कैसे आपने इनका सीच कर दिया जवाब में लिखके क्यों नहीं दिया था जवाब पड़ते वक्त C.R.P.C. उपलब्द नहीं धी किया है एलिए पुलिस ओफिसर में सीज नी परपर्टी विच में भी एलिज़ और सॉस्पेक्टेड तो भी इस टोलन और विच में भी फॉंड अंडर सर्कमिस्टांसेश इस विच रिए शुपीशन अब दी कमीशन आप नी ऑफंस आपने जवाब में क्यों नहीं लिखे दिया आपको आना नहीं पड़ता है यहां पर सब मैं अभी रिसेंट्ली जॉइंड हूं वो मेरे पहले जो सीपी थे उनको नहीं मालूम था कानून नहीं लिखना भूल गया कि मालूम नहीं था 102 भूल गया यह भूल नहीं होती है यह एपको आना नहीं पड़ता इसी पीशा अभर यह लूड आपको आपको आना नहीं पड़ता है यह यह लोड शिक्मिए हघा उप्ड पर्वें कि इस सच लिखेंग यह लोड को प्रवें तरहीं लॉडिट्ट्टिवड नहीं हूज कि एल्पकर्ति श्यॉत मजिस्टरेट को आपने इतला दी सीजर की सीजर की मैं देख के बता हूं देखेंगे ना आप देखने के लिए तो बलाया आपको हमने आपको देखने के लिए थोड़ना कोड में बलाया है कब इतला दी बताइए किया अनुट देखने के लिए भावज jetzt कि आप कि अपक्राद काने के लिए कि हम सीजर करेंगे एिए कि अन्पाद दूए फ्यास के लिए टब रह दुट मैं प्रप्रों को आपका फ्रीट हो जाएगा तो तो दिरिक्ट्ट्र एक्षिए अप्रेट किया प्लाइस दिए सग्ट लेजिए कार्णीन प्रेट इस बदैक्षिंट थार्णी if he had not given intimation to the concerned magistrate then he violated the provisions of CRPC and action should be taken against him for dereliction of duty and for acting mellifidely. अपनका सीस कर लीजे न किसने मना किया? अब अघिल साब को भी सीस कर लिजे ले जाएं हैं आपके उठार साथ में आप करी रहे हैं कहीना कहीं पर लेकिन उसकी इतला दीजे मैंजिस्टेट को तरी है किले जाएं हूँ नाइटीन कमेटरती τηiza का जपाम प्रफटा ए मैं एट एड वर्मते एव एड फंट वासी परा इस ऑंड़ फट इन स्टमिर लिकिए गर्श कुझ सीरी कुंदिंट कॉंसर पॉनस को सिर्भ नंअ अबन вас्मानेड कॉंसेट पूझन embargo इज लॉंच वेच ली अटीव इपसट नंग कि टिवाड टिवारे असलिट टिवारी एसलिफट कुछ निससा третьEM कुछ् le 대해 एसलिब्ट इसलिबूर इसलिबूर कॉमेस्थ विसाइबूरे river तू advocating anneals that सीज़ उसमेर बेन खर्सपह आफड़ा berbed by CRPC under section 102 within bracket 1 POLIST OR however, Shri Saiti submits that the powers of Caesar listed in a police officer under section, subsection 1 of section 102 are not unbridled they are circumscribed with subsection 3 which requires that after Caesar intimations should be forth with given to the concerned magistrate having jurisdiction full stop next better from the report shri kiwari is not in a position to demonstrate as to when intimation was given to the magistrate full stop thus if intimation is not given to the magistrate then that vitiates the whole process of caesar full stop that will result in police rule rather than rule of law and that cannot be the intention of the of any democratic institution full stop thus shri ash tewari is granted two days time to file a personal affidavit as to on which date the person who had made caesar had given intimation to the magistrate along with the copy of the acknowledgement from the court of the concerned magistrate and consequent entry in the inward register of the concerned magistrate and outward register of the concerned police stations so let list this matter on 26th june 2023 top of the list is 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 पिवाली जी को तो मालूम होगा है यह वास हम लेवल सब्सक्राइब लिए नंबर